So hey guys welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों मैं हूं नजरुल रजा और आप देख रहे हैं आपका अपना ही चैनल Nashrin Electric Tech. दोस्तों अब Aluminium Wire से भी रिवाइंड की हुई पंखा की लाइफ दोस्तों काफ़ी ज़्यादा होने वाली है, यानी कि Copper के जैसा होने वाली है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हो। जैसा कि आपको पता है फ्रेंड्स, हमारी Copper wire से जो पंखा रिवाइंडिंग की हुई रहती है उसकी लाइफ दोस्तों काफ़ी ज़्यादा होती है, यानी कि उस लूप छोड़ने की समस्या दोस्तों उसमें नहीं आती है। और दोस्तों यहीं पे अगर Aluminium की बात की जाए तो अगर आप Aluminium Wire से पंखे को रिवाइंडिंग करके कस्टमर को देते हो तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों अगले साल वो पंखा आपके पास फिर से रिपेयर होने के लिए आ जाती है, यानी कि उसकी जो लूप हमारी होती है दोस्तों वो हमारी छोड़ देती है। तो दोस्तों इस तरह की कंडीशन Aluminium Wire में होती है, क्योंकि दोस्तों हमारी Aluminium Wire में Soldering नहीं होती है लूप के जगह पे, और Copper wire में दोस्तों हमारी ये Soldering हो जाती है। यही वजह होती है दोस्तों कि जिस वजह से हमारी Aluminium पंखे की लाइफ दोस्तों वो हमारी काफ़ी कम होती है। पर दोस्तों मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिसके जरिए से दोस्तों आप जो Aluminium Wire में भी Soldering कर सकते हो आसानी से और अपने पंखे की लाइफ को जो है इंक्रीज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों वो क्या तरीका होने वाली है तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको मैं बताता हूँ। सो दोस्तों वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और काफी नॉलेजेबल होने वाली है, सो वीडियो को कंटिन्यू पूरा जोर देखिएगा, काफी अच्छी जानकारी यहाँ पे मिलती है और आगे भी मैं देता रहूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही फ्रेंड जो बंदे चैनल पर पहले बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि न्यू लेटेस्ट हमारी जो भी आने वाली वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो हमारी स्टेटर है दोस्तों इसे हमने जैसे Aluminium Wire से रिवाइंडिंग किया है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसकी कनेक्शन करके और आपको मैं Soldering करना बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पे Aluminium Wire में Soldering करने के लिए यानी कि लूप के जगह पे Soldering करने के लिए दोस्तों एक हमारी फ्लक्स आती है। जैसा फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारी Aluminium soldering flux है और इसके जरिए से यानी कि इस लिक्विड के जरिए से दोस्तों आप जो यहाँ पे लूप की जगह पे Soldering कर सकते हो। ऐसे दोस्तों यहाँ पे ये ऑनलाइन अवेलेबल है, बट दोस्तों ये हमारी ऑनलाइन में काफ़ी महंगी मिलती है। तो दोस्तों हमने इसे जो है एक यूट्यूबर से खरीदा था, वो भी दोस्तों यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं और दोस्तों वो वीडियो डाले थे तो हमने देखा और उसी से दोस्तों हमने जो इस फ्लक्स को खरीदा है। करीब जो है डेढ़ सौ रुपया का एक बोतल हमें जो पड़ा था। देख सकते हो हमने यहाँ पे जो दो बोतल लिया था, था। तो हमारी ये काफ़ी दिन यहाँ पे जो ज़्यादा चलने वाली है। अगर दोस्तों आप इसे ऑनलाइन ट्राई करना चाहते हो तो आप ट्राई कर लेना Aluminium soldering flux लिख के, वहाँ पे आपको जो है तीन सौ से कम में ये जो है डिब्बा नहीं मिलने वाली है। तो अगर आप इसे लेना चाहते हो तो मैं आपको जो है इसका नंबर दे दूंगा, आप जो है उससे कॉल करके या दोस्तों व्हाट्सएप पे बात करके इससे जो है मंगवा लेना। काफ़ी यहाँ पे अच्छी ये वर्क करने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे सारा खेल जो हमारी होने वाली है यानी कि Aluminium में Soldering करने के लिए हमारी दोस्तों इसी का होने वाली है। तो इस पंखे के अंदर से मैं दोस्तों थ्री वायर की कनेक्शन निकालने वाला हूँ। अगर दोस्तों आपको पता है थ्री वायर की कनेक्शन किस तरह से की जाती है तो अच्छी बात है। अगर दोस्तों आपको नहीं पता है तो हमें कमेंट बॉक्स में बता देना कि थ्री वायर की कनेक्शन किस तरह से की जाती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो हमारी सप्लाई जो जाती है दोस्तों हमारी वो हमेशा जो है रनिंग कॉइल पे होनी चाहिए और स्टार्टिंग दोस्तों हमारी हमेशा ऑफ होना चाहिए, यानी कि कॉमन और रनिंग पे सप्लाई को कनेक्ट करने पे हमारी जो है पंखा सीधा दिशा में चलना चाहिए। इस तरह से अगर कॉमन वायर आपको बनाना नहीं आता है तो हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा और मैं जल्दी फ्रेंड्स इसके ऊपर जो है एक वीडियो लेके आ जाऊंगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे थ्री वायर की कनेक्शन करने के लिए वाइंडिंग के साथ हमें जो छेड़छाड़ करनी पड़ती है।
तो चलिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसकी कॉमन बना लेते हैं, यानी कि इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ इस वायर को। कॉमन पे दोस्तों मैं यहाँ पे जो है रेड वायर को यूज कर रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैं इस वायर को लगा देता हूँ। देखिए यहाँ पे वायर को जो आप लपटिएगा तो यहाँ पे वायर का इंसुलेशन हटा लेनी है और यहाँ पे वायर में थोड़ा सा आपको जो है गैपिंग दे दे के, यानी कि लूप में आपको जो है थोड़ा सा गैपिंग दे दे के आपको जो है वायर को लपटनी है, लूप को यहाँ पे जो है बनानी है। देखिए कुछ इस तरह से हमने यहाँ पे जो है गैपिंग दे दिया है इस तरह से। सो यहाँ पे ये हमारी कनेक्ट हो गई है। अब दोस्तों हमारी स्टार्टिंग की बात है तो स्टार्टिंग पे दोस्तों हम जो है यहाँ पे ग्रीन कलर की वायर यूज कर रहे हैं। तो चलिए इस वायर को भी यहाँ पे मैं लपट देता हूँ। दोस्तों हमने यहाँ पे जो कॉमन वायर बनाया है, हमें यहाँ पे पता है कि इस दो वायर को कनेक्ट करने पे हमारी यहाँ पे पंखा जो है सीधा चलने वाली है, इसलिए दोस्तों मैं यहाँ पे जो थ्री वायर का यूज करता हूँ और कॉमन सीधा जो है बना देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी कुछ इस तरह से तो यहाँ पे ज्वाइंट हो गई है, आप देख सकते हो। अब यहाँ पे आपको क्या करनी है, इस लिक्विड को लेनी है और इस लिक्विड को लेके दोस्तों जहाँ आपने अभी जो ज्वाइंट किया है यहाँ पे आपको जो है लगा देनी है, कुछ इस तरह से लगा देनी है। तो चलिए मैं यहाँ पर भी लगा देता हूँ, यहाँ पे लगा लिया और इस पर भी मैं लगा ही देता हूँ। तो इस तरह से दोस्तों हमने यहाँ पे जो है लिक्विड को लगा लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जो है कोई भी पेस्ट यूज नहीं करनी है, सिर्फ यहाँ पे आपको जो है रांगा यूज करनी है और रांगा यहाँ पे लगाओगे, Soldering करोगे, यहाँ पे आपकी जो है Soldering हो जाएगी।
तो यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपको जो है धुआं भी नज़र आएगी, तो आपको जो है ध्यानपूर्वक से आँख को बचा के यहाँ पे जो है Soldering करनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे जो Soldering कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी जो Soldering हो चुकी है, एक में हमारी Soldering हो गई। चलिए मैं दूसरा में भी कर लेता हूँ। चलिए ये भी हमारी Soldering हो चुकी है।
सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो इस वायर को दोस्तों हमारे यहाँ पे जो Soldering कर दी है। अब दोस्तों यहाँ पे ये हमारे जो लूप छोड़ने की इसमें जो समस्या कभी भी नहीं आएगी। आप देख सकते हो यहाँ पे जो है इसमें भी हमारे कितनी अच्छी तरह से यहाँ पे जो Soldering कर दी है। तो काफ़ी ज़बरदस्त दोस्तों यहाँ पे ये फ्लक्स हमारी काम करती है। दोस्तों ज़्यादातर इसमें जो समस्या आती है लूप ही छोड़ने की, यानी कि पंखा को अगर यहाँ पे यहाँ पे चूहा काट दे तो कोई बात ही नहीं, अगर यहाँ पे नहीं काटती है तो हमारी लूप ही छोड़ देती है। इस तरह से दोस्तों आप इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो उम्मीद है फ्रेंड्स ये छोटा सा जानकारी आप लोग को पसंद जरूर आएगी। सो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही फ्रेंड्स जो बंदे चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि न्यू लेटेस्ट हमारे जो भी आने वाली वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई वीडियो और किसी नई फोल्ड के साथ। तब तक के लिए अलविदा और टेक केयर, बाय।